देखिए दिल्ली विकास प्राधीकरण के दफ्तर के हम लोग बाहर है और एक ग्यापन जो है पहरी के मात्यम से हमने दिल्ली विकास प्राधीकरण के दफ्तर में रिसीब कराया है इस ग्यापन का जो विशे है वो बड़ा क्लियर है कि दौर का सेक्टर 14 में वेगास मौल के दौरा डीडिये की करोण और रुपे की ग्रिन लेंड को कबजा कर लिया गया और डीडिये जो है तमाम शिकायतों के बाद तमाम सलस्ताओं की सिकायतों के बाद तमाम इंडिविजल्स की समाज सेवियों की सिकायत के बाद भी डीडिये के जो ऑफिशिल्स हैं वो अतिक्रमन को मुक्त नहीं करा पाई यानि दिल्ली विकास प्रादी करन जिसकी जिम्मेवारी है कि लोगों को चलने के लिए फुटपात मुहिया करा है द्वार का जो है उसकी हर्याली को सुरक्षित रहे तो यहां फुटपात जो है वो अतिक्रमन कर लिए गए डीडिये कि जो ग्रीन लेंड थी सेकलो करोल की ग्रीन लेंड उसपे वेगास मौल के सिंचालों को द्वारा कबजा कर लिया गया और ग्रीन लेंड को concrete के साथ में जो stones हैं उससे पूरा पाढ़ दिया गया यानि द्वारका में अब न तो footpass सुरक्षे थें न सड़के सुरक्षे थें और नहीं जो green area है वो सुरक्षे रहा प्रहरी के माध्यम से हम लोगों ने सिकायद दी है प्रहरी पत्रकारों के एक संगटन है जो द्वारका और आश्पास के जितने हमारे पत्रकार बंदू है और तमाम जो संस्थाय थी उन लोगों ने हमें अप्रोच किया कि आप इन विशें को उठाएं क्योंकि वो लोग तक हम लोग इंतिजार करेंगे अगले 24 तारीक को सुबा 11 बजे ठीक 11 बजे यहां पर डेमोस्टेशन होगा सांतिकूरवक अगर उसके बाद भी हालत नहीं सुदरते तब 10 दिन के बाद में फिर हला बोल होगा चाहे इसमें हर्दीपुरी जी का घेराप करना पड़े या फि दधيع का विधानसवा या फिर द्फिर आश्पास की ओर जो जितनी भी जमीन है चाहे हो क्लोनी की हो और ढश्टचार किसी का भी हो चाहे DVrober काना में फिर्दिघेंगे का हम लोग